तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप अपने मोबाइल फ़ोन से DBT Link kaise kare. तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि डीबीटी क्या होता है। दोस्तों डीबीटी एनपीसीआई यानी कि जो आपका बैंक अकाउंट होता है वो डीबीटी से लिंक होना चाहिए। जैसे कि गाइस प्रेजेंट टाइम में बहुत सारी सरकार के द्वारा योजनाएं आ रही हैं जिसमें बहुत सारा आप लोगों को पैसा दिया जा रहा है। तो दोस्तों ये जो पैसा है वो आपके Aadhar card के ज़रिए भेजा जाता है। और दोस्तों जब भी Aadhar card के ज़रिए कोई भी पेमेंट भेजा जाता है तो दोस्तों उसी अकाउंट में जाता है जिसमें डीबीटी लिंक होता है। अगर आपके अकाउंट में डीबीटी लिंक नहीं है, आपका Aadhar card सीडिंग नहीं है, तो वो पैसा नहीं जाता है। और दोस्तों जो Aadhar card से पैसा भेजा जाता है इसमें कोई भी कंसर्न नहीं होता है। आधार नंबर से भेजने में बहुत ही आसानी होती है। तो इसलिए दोस्तों कोई भी गवर्नमेंट का कोई भी स्कीम हो, चाहे वो पीएम किसान हो या फिर विधवा पेंशन हो या फिर विकलांग पेंशन हो या फिर बहुत सारी ऐसी योजनाएं हैं जिनमें आप सभी लोगों को पैसा दिया जाता है, तो उसका जो पैसा है वो तभी आपके अकाउंट में पहुंचता है जब आपके Aadhar card से आपका बैंक अकाउंट लिंक होता है और गाइस डीबीटी लिंक होता है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं स्टेप बाय स्टेप कि आप अपने मोबाइल फ़ोन से अपना Aadhar card डीबीटी यानी कि बैंक अकाउंट से डीबीटी लिंक कैसे करें। और दोस्तों आपको ये भी बताने वाले हैं कि अगर आप चेक करना चाहते हैं कि मेरा जो Aadhar card है वो मेरे अकाउंट से लिंक है या नहीं लिंक है, मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो दोस्तों ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही यूजफुल होने वाली है, तो इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा, इससे कि गाइस ये जो अपडेट है, ये जो जानकारी है उन तक भी पहुंचे और उनका भी बेनिफिट हो। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि जो मैं अपने चैनल पे आप लोगों को जो सिखाता हूं, जो बताता हूं, वो बिल्कुल जेन्युइन बताता हूं और बिल्कुल लाइव प्रूफ के साथ बताता हूं। तो आइएगा इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको अपने फ़ोन में कोई भी एक इंटरनेट ब्राउज़र ओपन कर लेना है। जैसे ही आप कोई भी एक इंटरनेट ब्राउज़र ओपन कर लेते हैं, then आपको सर्च बार में जाना है और वहाँ पे आपको टाइप करना है NPCI। जैसे ही आप इतना टाइप कर लेते हैं गाइस, उसके बाद आपको सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सर्च पे क्लिक करेंगे, अब सबसे पहले दोस्तों आपको अपने फ़ोन में थ्री डॉट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और दोस्तों आपको अपने फ़ोन में डेस्कटॉप साइट ऑन कर लेना है, अगर आपके फ़ोन में डेस्कटॉप साइट ऑन नहीं है तो। Then उसके बाद गाइस आपको एक ऑप्शन मिलेगा कंज्यूमर का, आपको कंज्यूमर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा Bharat Aadhaar seeding enable. Okay दोस्तों, तो दोस्तों जो ये वेबसाइट है एनपीसीआई, इसमें बहुत सारे फीचर ऐड कर दिए गए हैं। तो दोस्तों इसी पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले आपको इंटर your Aadhaar card वाले ऑप्शन में आ जाना है और यहाँ पे आपको अपना आधार कार्ड नंबर इंटर कर देना। जैसे ही आप अपना आधार कार्ड नंबर इंटर कर देते हैं, then उसके बाद आपको रिक्वेस्ट फॉर आधार का ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ से गाइस आप अपने अकाउंट से डी सीडिंग यानी कि लिंक हटा भी सकते हैं और गाइस यहाँ से आप सीडिंग भी कर सकते हैं यानी कि डीबीटी लिंक भी कर सकते हैं। तो आपको सीडिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। देन उसके बाद आपको सिलेक्ट your bank का ऑप्शन आएगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और जो भी आपका बैंक होगा उस नाम को यहाँ से आपको सर्च कर लेना है, देख लेना है या फिर टाइप कर देना है गाइस। देन उसके बाद गाइस आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सीडिंग टाइप। अगर गाइस आप फ्रेश सीडिंग कर रहे हैं तो आपको फर्स्ट वाला ऑप्शन चूज करना है। अगर गाइस सेकंड वाला जो ऑप्शन है इसका मतलब ये है कि जिस बैंक में आपका डीबीटी लिंक है उसी बैंक में अगर दूसरा अकाउंट है उसमें आप लिंक करना चाहते हैं तो सेकंड वाला ऑप्शन चूज करेंगे। अगर गाइस आपका डीबीटी किसी और अदर बैंक में लिंक है और अब आप दूसरे बैंक में डीबीटी लिंक करना चाहते हैं तो आपको थर्ड वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो जैसे कि गाइस मेरा जो आधार कार्ड है, जो मेरा डीबीटी है वो किसी दूसरे अकाउंट पे लिंक था और अब मैं किसी दूसरे अकाउंट पे लिंक करना चाहता हूँ तो मैं थर्ड वाला ऑप्शन चूज कर लेता हूँ। जैसे ही आप थर्ड वाला ऑप्शन चूज करते हैं देन उसके बाद गाइस यहाँ पे आपको अपना अकाउंट नंबर फिल करना है। उसके बाद आपको कंफर्म अकाउंट नंबर फिल करना है। उसके बाद गाइस यहाँ पे आपको छोटा सा बॉक्स दिखाई देगा, इस पे आपको टिक कर देना है। टिक करने के बाद आपके सामने कैप्चर कोड दिखाई देगा। इस कैप्चर कोड को आपको सेम इस बॉक्स में फिल कर देना है। देन उसके बाद आपको प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है गाइस। ये आप सारा रीड करना चाहें तो रीड भी कर सकते हैं। देन उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई देगा एग्री एंड कंटिन्यू, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो जो आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लगा होगा यानी कि लिंक होगा, उस मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगी। उस ओटीपी को आपको इंटर ओटीपी वाले बॉक्स में फिल कर देना है। देन आपको सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही गाइस आप ओटीपी डाल के सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो गाइस यहाँ पे देख सकते हैं मेरे में जो दिखाया गया है Aadhaar number already map to Indian bank, press OK and enter the Aadhaar movement to Bank of Baroda. यानी कि जो मेरा अकाउंट नंबर है, जो मेरा आधार कार्ड है वो इससे पहले इंडियन बैंक में ऐड था और जो अब उसकी मैपिंग कर दी गई है वो बैंक ऑफ बड़ौदा में कर दी गई है। तो आपको क्या करना है गाइस, आपको ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे दोस्तों तो जो आपका आधार कार्ड है वो सेकंड वाले।
यानी कि डीबीटी लिंक हो जाएगा। इस रेफरेंस नंबर को आपको सबसे पहले स्क्रीनशॉट मार लेना है या फिर कॉपी कर लेना है। देन उसके बाद आपको क्या करना है गाइस, यहाँ पे आपको रिक्वेस्ट फॉर आधार सीडिंग वाले ऑप्शन पे आएंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे, इस पे आप टिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा गेट आधार मैप स्टेटस। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप अपना आधार नंबर इंटर करेंगे। देन उसके बाद आपको कैप्चर कोड फिल करना है और चेक स्टेटस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप चेक स्टेटस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो जो आपका डीबीटी है, जो आधार कार्ड है, जिस अकाउंट में लिंक होगा वो वहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा गाइस। उसके बाद गाइस आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद गाइस यहाँ पे दोस्तों आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा चेक your service status. आपको क्या करना है, चेक your service status वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको पहले सीड आईडी वाले ऑप्शन पे आना है और यहाँ पे आपको सीडिंग वाले ऑप्शन पे सिलेक्ट कर लेना है। अगर आपने सीडिंग किया है, अगर आपने डी सीडिंग किया है तो आपको वो सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद गाइस यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको जो रिक्वेस्ट डेट होगी वो आपको डाल देना है। देन उसके बाद आपको यहाँ पे सीडिंग टाइप में आना है और जो भी आप सिलेक्ट किए होंगे, यानी कि आप अपना आधार कार्ड किसी दूसरे बैंक अकाउंट में लिंक किए होंगे तो आपको थर्ड वाला ऑप्शन चूज कर लेना है। देन उसके बाद आपको सिलेक्ट और सर्विस वाले ऑप्शन में आना है और यहाँ पे आपको सीडिंग स्टेटस चूज कर लेना है। देन उसके बाद आपको यहाँ पे जो रेफरेंस नंबर मिला होगा उस रेफरेंस नंबर को यहाँ पे इंटर करना है। देन उसके बाद आपको जो कैप्चर कोड दिखाई दे रहा है उस कैप्चर कोड को आपको कैप्चर कोड वाले बॉक्स में फिल कर देना है। देन उसके बाद आपको चेक स्टेटस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आप चेक स्टेटस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो जो आपका स्टेटस होगा, जिस प्रोसेस में होगा, अप्रूव हो गया होगा तो आपका जो प्रोसेस है डन हो गया होगा, यानी कि जो आपने डीबीटी लिंक किया है अपने अकाउंट में वो आपको देखने को मिल जाएगा। हूँ इस वीडियो में आपको सारा प्रोसेस समझ में आ गया होगा। अगर आपको कोई भी स्टेप समझ में नहीं आया है तो आपको इस वीडियो में, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको हेल्पलाइन नंबर देखने को मिल जाएगा, वहां से आप कॉल करके मुझसे बात करके आप जानकारी ले सकते हैं। अगर दोस्तों आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर करना और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना। तो फिर मिलते हैं एक नई अपडेट में नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।